हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। आज हम भारत के भूगोल के अति महत्वपूर्ण चैप्टर भारत की जनसंख्या और नगरीकरण 2011 जनसंख्या के अनुसार देखने वाले हैं। आप सभी को पता है कि यहाँ से अक्सर प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाता है, तो वीडियो ध्यानपूर्वक देखिएगा और जो भी मैं बताता हूँ उसे रिवाइज करते चलिएगा, क्योंकि ये रिवीजन के तौर पर मैं वीडियो आपको देता हूँ, तो एग्जाम बहुत नज़दीक है, इससे आपको आसानी होगा रिवाइज करने में। सबसे पहला क्वेश्चन है कि 2011 जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या है, तो 2011 जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या 121.01 करोड़ है, यानी लगभग 121 करोड़ आप बोल सकते हैं। क्वेश्चन दूसरा है कि भारत की जनगणना 2011 जो हुआ है, इसके आयुक्त कौन थे? जनगणना आयुक्त, तो इसके जनगणना आयुक्त सी चंद्रमौली थे। अगला क्वेश्चन, भारत में पहली बार जनगणना हुई थी, तो भारत में सबसे पहली बार जो जनगणना हुई थी ये लॉर्ड मेयो के शासनकाल में 1872 में हुई थी। और फिर 1881 से आप देखिएगा कि नियमित हर 10 साल के बाद, बाद जनगणना स्टार्ट हो गया था, ये भी याद रखिएगा। ये पहली जनगणना जब हुई थी लॉर्ड मेयो के शासनकाल में 1872। भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में? तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। इस समय आपको लॉर्ड मेयो थे वायसराय। जनसंख्या के दृष्टि से विश्व के देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो विश्व के देशों में भारत का स्थान जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय है और आपको क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां स्थान आता है। जनसंख्या में हमसे भी ज़्यादा यानी भारत से भी ज़्यादा अभी चीन का स्थान है, लेकिन कुछ ही सालों में आप देखिएगा चीन को आपको ओवरटेक कर जाएगा भारत और जनसंख्या में आगे निकल जाएगा। भारत में जन्म लेने वाले एक अरबवें शिशु कन्या का क्या नाम रखा गया था? जो भारत में जन्म लेने वाले एक अरब पर जो आपको जन्म लिए थे शिशु कन्या, उनका नाम था आस्था। आस्था नाम था, ये याद रखिएगा। 2011 जनगणना के अनुसार विश्व के कुल जनसंख्या में भारत की भागीदारी प्रतिशत है, तो विश्व के कुल जनसंख्या में भारत की भागीदारी प्रतिशत देखिएगा तो ये 17.5% है। जनसंख्या की बात करें जाए पूरे विश्व में 17.5% ये भारत में बसता है, वो भी 2011 जनगणना के अनुसार। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें पूरे विश्व का तो 2.4 के करीब आप देखिएगा परसेंट के करीब पूरे क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का होता है, ठीक। यानी कि भारत के क्षेत्रफल पूरे विश्व के क्षेत्रफल के आप देखिएगा 2.42 के करीब ये इतना ही आपको परसेंटेज लाता है, लेकिन जनसंख्या में 17.5%। भारत में प्रतिवर्ष किस देश की जनसंख्या के बराबर वृद्धि हो रही है? तो भारत में प्रतिवर्ष एक ऑस्ट्रेलिया देश बन रहा है, लगभग एक ऑस्ट्रेलिया देश की जितना जनसंख्या है उतना आप देखिएगा प्रतिवर्ष वृद्धि हो रही है। जन भारत में जनसंख्या के इतिहास में जनांकीय विभाजन वर्ष कहा गया है। जननांकीय विभाजन वर्ष इसलिए इसे कहा गया है कि इस समय जनसंख्या घटा था, घटने के कारण बहुत से था, प्रथम विश्व युद्ध था, आपको प्लेग नामक बीमारी फैल गया था जिसमें काफी लोगों मरे थे। तो ये आप देखिएगा 1921 को जन जनांकीय विभाजन वर्ष भी कहा जाता है। अब आगे देखते हैं 2011 जनगण जनगणना भारतीय जनगणना इतिहास की कौन सी जनगणना है? तो ये पंद्रहवीं जनगणना थी 2011। अभी आपको 2021 में देखिएगा जनगणना जो होगा वो सोलहवीं जन, जनगणना होगा, और आज़ादी के बाद जो 2011 वाला था वो सातवीं जनगणना थी।
आगे देखिए 2011 जनगणना स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कौन सी थी? तो सातवीं देखिए आ गया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जो 2011 वाला जनगणना थी ये सातवीं थी। भारत की जनसंख्या कब 100 करोड़ हो गई? 100 करोड़ जनसंख्या कब होगी, यानी कि एक अरब कब जनसंख्या होगी भारत की? तो मई 2000 में एक अरब जनसंख्या होगी। और एक अरब में जो आपको जन्म लिए थे वो उनका क्या नाम रखा गया था? आस्था। एक नब्बे जो शिशु थी वो उनका आस्था नाम रखा गया था। आगे देखते हैं यहाँ से क्वेश्चन कि जनसंख्या के आकार के दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? जनसंख्या के आकार के दृष्टि से यानी कि सबसे अधिक जनसंख्या इस राज्य में है, ये पूछ रहा है कि ये कौन सा ऐसा राज्य है जनसंख्या की दृष्टि से, यह उत्तर प्रदेश हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में आप देखिएगा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान हो जाएगा। आगे देखते हैं जनसंख्या की दृष्टि से सबसे आपको छोटा राज्य कौन सा है भारत में, तो ये सिक्किम हो जाएगा। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य पूछे यानी कि जनसंख्या से पूछे तो सिक्किम लगाना है, क्षेत्रफल से पूछे तो गोवा लगा दीजिएगा। जनसंख्या की दृष्टि से भारत में बिहार का स्थान है तो तृतीय स्थान आता है जनसंख्या की दृष्टि से, क्योंकि इससे पहले देखिएगा कौन कौन आता है। सबसे अधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश का है, उसके बाद महाराष्ट्र का है और उसके बाद बिहार का स्थान आता है, ठीक, ये भी याद रखिएगा। जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन छोटे राज्य देख लीजिए कौन कौन है, तो सिक्किम है, एक मिजोरम है और अरुणाचल प्रदेश है। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का पहले स्थान आता है क्योंकि सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व बिहार का है। और जनसंख्या सबसे कम घनत्व कहाँ पर है, लगभग सत्रह लोग प्रति किलोमीटर स्क्वायर में निवास करते हैं। ये कहाँ की जनसंख्या आप देखिएगा तो अरुणाचल प्रदेश का है, ये भी याद रखिएगा, सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो दिल्ली हो जाएगा। दिल्ली जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा आपको देखिएगा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप हो जाएगा, लक्षद्वीप। भारत में जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण क्या है, तो मृत्यु दर में कमी। मृत्यु दर में कमी हो रहा है, आप देखिएगा कि यहाँ पर जो मृत्यु दर में कमी है यानी कि जन्म दर अधिक है और मृत्यु दर में कमी है, ठीक, स्वास्थ्य का ठीक देखभाल हो रहा है, तो ये क्या है कि मृत्यु दर में कमी के कारण ही जनसंख्या का लगातार बढ़ रहा है। तो यहाँ पर याद रखिएगा पहले क्या होता था कि स्वास्थ्य वाला सुविधा उतना नहीं अच्छा था, जिसके कारण जन्म दर तो अधिक था ही, मृत्यु दर भी अधिक था, तो वो बैलेंस था। आगे देखिए वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार देश में 2001 से लेकर 2011 दशक के दौरान जनसंख्या वृद्धि दर प्रतिशत रही है, यानी कि हर 10 साल में 2001 से लेकर 2001 वाला जो जनगणना हुआ था उसके बाद 2011 में जो जनगणना हुआ उस दोनों के बीच में कितना अंतर परसेंट बढ़ गया जनसंख्या, तो 17.7 परसेंट जनसंख्या बढ़ गया। कितना? 17.7 परसेंट जनसंख्या बढ़ गया था हर 10 साल में आप देखिएगा तो। 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य में 2001 से लेकर 11 की अवधि में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रही, मीन्स कि सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि हुआ है। यहाँ देखिए मेघालय परसेंटेज के हिसाब से सत्ताईस पॉइंट बयासी परसेंट आपको जनसंख्या वृद्धि हुआ है। भारत की जनसंख्या की मौजूदा वार्षिक वृद्धि दर कितनी है, तो भारत की जनसंख्या के मौजूदा वार्षिक दर जो है 1.64 है, मतलब कि ये आपको बोल, बोला जा रहा है, यानी आप देखिएगा 17.7 परसेंट जो जनसंख्या वृद्धि कर रहा है 10 साल में किया था 2001 से लेकर 2011 के बीच में। इसमें आपको 10 साल से भाग दीजिएगा, यहाँ पर आपको तो करीब आपको देखिएगा कि प्रति वार्षिक आपको दर निकल जाएगा, यहाँ पर वार्षिक दर में 1.64 आपको हो जाएगा, प्रति वर्ष इतना ही जनसंख्या लगभग बढ़ रहा है, ठीक। भारत में सर्वाधिक तेज जनसंख्या वृद्धि वाला राज्य कौन सा है जो सबसे तेज वृद्धि कर रहा है? यहाँ पर देख सकते हैं भारत में सर्वाधिक तेज जनसंख्या वृद्धि वाला राज्य मेघालय यहाँ पर दे रहा है, ठीक, क्योंकि यहाँ पर सत्ताईस point two eight two percent आपको जनसंख्या वृद्धि किया था। भारत में मंद मीन्स की आपको कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य कौन है? नागालैंड है, ऋणात्मक यहाँ हुआ था जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या घनत्व का अर्थ है, जनसंख्या घनत्व का अर्थ क्या होता है? प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या, यानी कि एक किलोमीटर लंबाई और एक किलोमीटर चौड़ाई का जो क्षेत्रफल निकल जाता है, यानी कि आप देखिएगा उसमें कितने लोग निवास करते हैं, वहीं आपको क्या कहलाता है? और जनसंख्या घनत्व कहलाता है, ठीक। बिहार जनसंख्या घनत्व के मामले में आपको सबसे पहले स्थान पर आता है पूरे देश में। भारत के महासागरीय नगरों में, यहाँ महा, यहाँ देखिए, हाँ, भारत के महासागरीय नगरों में किसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? महासागरीय नगरों मतलब कि महासागर के किनारे स्थित है, तो ये चेन्नई का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का औसत जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर है। भारत का ये पूछ रहा है आपको जो जनसंख्या घनत्व है, यानी कि एक किलोमीटर लंबाई और एक किलोमीटर चौड़ाई के क्षेत्रफल निकालिएगा, उसमें कितने लोग निवास करते हैं भारत में? अब एवरेज तीन सौ बयासी लोग निवास करते हैं, यही जनसंख्या घनत्व हुआ। 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला भारतीय राज्य कौन है? बिहार है, यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है। 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व मैंने आपको बताया अरुणाचल प्रदेश है सबसे कम जनसंख्या घनत्व, और सबसे ये पूर्वी राज्य है भारत का। आप देखिएगा सबसे पूर्वी यहाँ पर स्थित है, और यहाँ पर आप देखिएगा गुजरात जो स्थित है यह सबसे पश्चिमी हो जाएगा राज्य। 2011 जनगणना के अनुसार भारत में प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है? तो प्रति 1000 पुरुषों पर देखिएगा महिलाओं की संख्या नौ सौ तिरालीस है, नौ सौ तिरालीस है। प्रत्येक 1000 पुरुष पर आप देखिएगा 2011 जनगणना के अनुसार महिलाओं की संख्या नौ सौ तिरालीस है, ये याद रखिएगा। ये, ये, ये क्या होता है? ये लिंगानुपात इसे बोला जाता है। भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो केरल राज्य में है, केरल राज्य में अधिक है। आप देखिएगा कि भारत में किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो केरल में। भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन है? तो हरियाणा है, सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है। अधिक वाला केरल हो जाएगा, सबसे अधिक लिंगानुपात केरल का। राष्ट्रीय जनगणना 2011 के अनुसार, अनुसार छह वर्ष से कम आयु के बच्चों का लिंगानुपात कितना है? यानी कि छह वर्ष से कम आयु के बच्चों का जो लिंगानुपात है यह नौ सौ उन्नीस है। भारत में सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य कौन है? तो सबसे अधिक नगरीकरण वाला राज्य जो है शहरी राज्य, ये आपको गोवा हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है ये। 2011 जनगणना में भारत में ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत था, तो 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण प्रतिशत जो था ये अड़सठ पॉइंट नौ परसेंट था।
अड़सठ पॉइंट नौ परसेंट आपको ग्रामीण लोग निवास करते हैं। अब इसमें हंड्रेड में से ये घटा लीजिएगा तो जितना आएगा वो शहरी जनसंख्या परसेंट हो जाएगा। आगे चलते हैं, देखिए 2011 जनगणना के अनुसार 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या कितनी है? 10 लाख से अधिक आपको जो जनसंख्या वाले नगरों की संख्या तिरपन थी। भारत भारत के नगरीय जनसंख्या में किस प्रदेश की सर्वाधिक योगदान है? तो नगरीय जनसंख्या सबसे अधिक आप देखिएगा और योगदान जो है यह महाराष्ट्र का है। 2011 जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या का अनुपात कितना है, यानी कितना परसेंट है? तो इकतीस पॉइंट सोलह परसेंट। इकतीस पॉइंट सोलह परसेंट शहरी है और अड़सठ पॉइंट नौ परसेंट आप देखिएगा ये आपको गाँव में निवास करते हैं, यानी कि ग्रामीण जनसंख्या है। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों में सर्वाधिक नगरीकृत कौन है? संघ राज्य में इसके केंद्र शासित प्रदेश में तो वो दिल्ली हो जाएगा। आपको देखिएगा यहाँ पर दिया हुआ है कि संघ राज्य क्षेत्रों में सर्वाधिक नगरीकृत कौन है? दिल्ली। मेट्रो, मेट्रोपॉलिटन नगर की जनसंख्या कितनी होती है? तो मेट्रोपॉलिटन नगर बोला जाता है जिसकी जनसंख्या 10 लाख से अधिक हो, वो नगर की। मेट्रो, यहाँ पर देखिए, यहाँ आ गया मेगलोपोलिस नगर किसे कहा जाता है? तो मेगलोपोलिस नगर कहा जाता है जिसकी जनसंख्या 50 लाख से अधिक है, मेगलोपोलिस नगर। आगे देखते हैं, 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जनजाति के लोगों को प्रतिशत सबसे अधिक है? तो अनुसूचित जनजाति लोगों का प्रतिशत सबसे अधिक मिजोरम में है। अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल ट्राइब अगर पूछा जाए तो, अगर यहाँ पर हम बात करते हैं अनुसूचित जनजाति, क्यों? तो क्योंकि मिजोरम में आप देखिएगा कि अगर हम बात करें परसेंटेज की दृष्टि से तो जंगल ज़्यादा है परसेंटेज की दृष्टि से, कहाँ पर आपको वन मिलेगा मिजोरम में ज़्यादा। लेकिन अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर पूछा जाए तो मध्य प्रदेश में। तो वैसे आपको क्वेश्चन याद रखना होगा कि अगर परसेंटेज की दृष्टि से शेड्यूल ट्राइब पूछे तो आप याद रखिएगा मिजोरम में। अगर आपको जनसंख्या के अकॉर्डिंग शेड्यूल ट्राइब यानी एसटी कैटेगरी की जनसंख्या अगर पूछता है अनुसूचित जनजाति की, तो जनसंख्या सबसे अधिक मध्य प्रदेश में हो जाएगा, परसेंटेज मिजोरम में। जैसे क्षेत्रफल के अनुसार सबसे अधिक वन कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। ये भी याद आपको रहना चाहिए। 2011 जनगणना, यहाँ पर देखिए जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों का प्रतिशत अधिक है? मतलब इन्हें एससी बोला जाता है। अनुसूचित जाति के लोगों के प्रतिशत सबसे अधिक पंजाब में आपको मिलता है। 2011 जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में पाई जाती है? तब यहाँ परसेंट के हिसाब से पंजाब आप मारिएगा, लेकिन अगर जनसंख्या पूछे कि अनुसूचित जाति की सबसे अधिक जनसंख्या ये उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। 2011 जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में है? तो जनजाति पूछे, ट्राइब पूछे तो मध्य प्रदेश में हो जाएगा जनसंख्या की दृष्टि से, ये याद रखिएगा। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जात, जातियों के उच्चतम अनुपात है, तो उच्चतम अनुपात में इसकी परसेंटेज आपको अनुसूचित जाति का ये आपको पंजाब में मिलेगा, ठीक। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का उच्चतम अनुपात कितना है, मतलब कि परसेंटेज ही पूछ रहा है ये एक तरफ से, तो ये मिजोरम में हो जाएगा परसेंटेज के हिसाब से। भारत के कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की आबादी का योगदान है, तो अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी कैटेगरी का योगदान जो है eight point six परसेंट है भारत की कुल जनसंख्या में। भारत की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का कितना है? तो आपको सोलह पॉइंट सिक्स है, यानी कि एससी से दुगना आपको, माफ़ कीजिएगा, एसटी से दुगना आपको, आपको एससी है। तो यहाँ पर आपके देख सकते हैं कि एस टी का आपको एट पॉइंट सिक्स है, तो आपको एससी का देखिएगा तो सोलह पॉइंट सिक्स है, यानी कि अनुसूचित जाति को एससी बोला जाता है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब बोला जाता है अनुसूचित जनजाति को। साक्षरता दर की गणना आयु सीमा निर्धारित है, तो साक्षर किसे बोला, किसकी गणना किया जाता है साक्षरता दर में? तो सात वर्ष से ऊपर के जो भी लोग हैं उनकी गणना किया जाता है। भारत, भारत में 2001 से लेकर 2011 में साक्षरता में वृद्धि हुई है। 2001 से लेकर 2011 में साक्षरता में जो वृद्धि हुई है लिटरेसी में, ये 8.2% की वृद्धि हुई है, भी याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की औसत साक्षरता कितनी है, इसकी औसत लिटरेसी रेट कितना है, तो तिहत्तर परसेंट है 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार। पूर्ण साक्षरता यानी कि आपको पूर्ण साक्षरता अगर फुली लिटरेसी अगर राज्य घोषित करना है, यानी कि पूर्ण साक्षरता हेतु कितने प्रतिशत जनसंख्या को साक्षर होने का न्यूनतम मापदंड निश्चित किया गया है कि पूर्ण साक्षर राज्य वो बोला जाएगा, कितने परसेंट आपको साक्षर वहाँ के लोग होने चाहिए, नब्बे परसेंट, ये याद रखिएगा। 2011 जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता की दर सबसे कम है? तो सबसे कम लिटरेसी रेट अपना बिहार में है, ये याद रखिएगा, सबसे कम लिटरेसी रेट महिला पुरुष दोनों में अपना बिहार में है, ठीक। आगे देखिए, 2011 जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता की दर सर्वाधिक है? तो केरल में साक्षरता की दर सबसे अधिक है। 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे कम है? तो महिलाओं में और पुरुषों में दोनों में बिहार में सबसे कम है। 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे ऊंची है? महिला पुरुष दोनों में केरल ऊंचा है। 2011 जनगणना के अनुसार केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता सबसे अधिक है, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका लिटरेसी सबसे अधिक है? लक्षद्वीप में है। जनसंख्या वृद्धि पर अंकुश के लिए देवी रूपक योजना किस राज्य में चलाई जा रही है? द देवी रूपक योजना जो है हरियाणा राज्य में चलाई जा रही है। भारत में वर्तमान में अशोधित मृत्यु दर है, अशोधित जो मृत्यु दर है ये नौ प्रतिशत से भी कम है। भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन वर्ष कहलाता है? महाविभाजन वर्ष इसलिए मैंने आपको बताया यह उन्नीस सौ उन्नीस को कहा जाता है क्योंकि इस समय आपको देखिएगा कि कम वृद्धि मतलब कि आपको जनसंख्या कम हुआ था, एक तरफ से देखा जाए तो उसका कारण बहुत से हो जाएगा। उस समय की आर्थिक नीति भी अंग्रेजों का जो अनुकूल नहीं था भारत में, आ, और उस समय प्रथम विश्व युद्ध भी हुआ था, उस समय बहुत से अकाल पड़े भी थे बहुत जगह पर, और उस समय देखिएगा कि प्लेग नामक बीमारी भी आया था, तो बहुत से ऐसे कारण थे जिसमें जनसंख्या घट गया था काफ़ी लोगों का। 2011 जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना व्यक्ति प्रति वर्ग किमी है? तो 1106 है। बिहार का जनसंख्या घनत्व 1106 है, प्रति एक किलोमीटर स्क्वायर में 1106 लोग यहाँ पर निवास करते हैं, यानी कि क्षेत्रफल कम है, जनसंख्या ज़्यादा ही है बिहार में। भारत में बीमारू राज्यों में सबसे घना आबादी वाला राज्य कौन है? तो बीमारू राज्यों में बिहार सबसे घना आबादी यानी सबसे ज़्यादा घनत्व है। बिहार में साक्षरता की दृष्टि वर्तमान स्थिति क्या है? तो बिहार में साक्षरता की दृष्टि से आपको देखिएगा बिहार के साक्षरता लिटरेसी इकसठ पॉइंट एट परसेंट है। भारत में सर्वाधिक निरक्षरता वाला राज्य कौन है? बिहार ही है, जैसे कि कम आपको लिटरेसी रेट मिलेगा यहाँ पर। भारत में जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का क्रम कौन है? प्रथम है।
भारत की कुल जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या का प्रतिशत देखिएगा तो 9.15 परसेंट आपको बिहार की जनसंख्या का प्रतिशत लगभग मिलेगा। 2011 जनगणना में बिहार के अनुमानित आबादी है तो 2011 जनगणना के अनुसार अनुमानित आबादी 10 करोड़ है बिहार की। 2011 जनगणना के अनुसार बिहार में महिला साक्षरता की दर कितना है तो इक्यावन पॉइंट फाइव परसेंट है महिला लिटरेसी रेट अनुमानता, ये आप याद रखिएगा। भारत के किस राज्य में ईसाई जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है तो ईसाई परसेंटेज आप देखिएगा नागालैंड में, और इंग्लिश भी यहाँ पर बोला जाता है नागालैंड में, ठीक। भारत ने नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब अपनाया तो भारत में नई जन-, जनसंख्या नीति जो अपनाया गया है 2000 ईस्वी में अपनाया गया है। अब आगे देखिए, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य 2045 से बढ़ाकर कब हुआ, 2070 में स्थिरता लक्ष्य प्राप्त करना है 2000 जनसंख्या नीति के अकॉर्डिंग आपको, ठीक। तो ये था क्वेश्चन, और टोटल क्वेश्चन मैंने करा दिया, और यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनता है तो इसे एक दो बार रिवाइज कर लीजिएगा, और ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बार बार करा रहा हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन हो पाए, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो को देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।